चलो भाई, आखिरी औषधीय पौधा है पामारोजा। देखो अब इके कैसे रोपे है, कैसन माटी चाहिए, कैसन जलवायु चाहिए। इकर लगिन माटी और जलवायु चाहिए सालों भर सुरक्षित बरसात में जखन तापमान 30 डिग्री से 40 डिग्री रहे और वायु मंडलीय आर्द्रता 80% से अधिक रहे तो रौरे इकर खेती कर सकेल। यदि माटी दोमट माटी है और निस्के कर बेस सुविधा है तो और बढ़िया। इकर उन्नत प्रभेद है IW 31245, PRC 1, RH 49, Trishna, Tripta, composite 12, JR JR 68, CI 8। अब इकर बिहिन दर कितना रहे चाहिए? बिहिन से रोपाई लगिन 3 से 5 किलोग्राम बिहिन कर 4 से 5 गुना माटी में मिसाए के 10 से 12 सेंटीमीटर ऊंच क्यारी मन में इके बुन देख चाहिए। बिहिन लगाए कर बेरा नर्सरी में यदि लगा थी तो इकर लगाए कर बेस बेरा है मई से जून। लगाए कर दूरी 40 से 45 दिनक पुरना पौधा के उखराए के 45 से 30 सेंटीमीटर कर अंतर में इके लगाए देव। इकर में उर्वरक लागत है नेत्रजन, स्फूर और पोटास। मात्रा अनुपात में दे देव 20 अनुपात 60 अनुपात 40 किलोग्राम कर अनुपात में। अब इके पटाए है तो जैसन जरूरत पड़े उसने इके पटाए देख चाहिए। अब तोड़े कोड़े कैसन करे है। पटाल ठाव में बरसात में 3 कटनी कर के सितंबर, अक्टूबर, फरवरी से मार्च और मई से जून में लेल जा सके और बेगुर पटाल ठाव में 2 कटनी कर ले ले बेस रही। जखन पूरा क्रम कर रंग हलुक बादामी हो जाए उबेरा फसिल कर 9 से 10 इंच भूई कर ऊपरे से काट ले तले अवसान करके तेल के निस्काल जा सकेल। अब इकर उपयोगी भाग, इकर उपयोगी भाग में है इकर पतई मन और इकर पुष्प क्रम, जेकर से 50 से 55 किलोग्राम तेल प्रति हेक्टर में भेटायल यदि पटाल अवस्था है तो। अब इकर उपयोग इकर उपयोग होयल अगरबत्ती बनाए में, सुगंधित साबुन मन बनाए में, सिंगार कर सामान बनाए में और सिंगार कर प्रसाधन कर सामान बनाए में। तंबाकू के सुगंधित करे में इकर उपयोग होयल। भूसड़ी मन के भगाए लगिन रिप्लेंटस में तेल कर मालिश यदि घुटना में दर्द हो जाते उसन तेल बनाए में और काया मन कर औरो जोड़ कर दर्द मन में इकर उपयोग होयल। तो देखो भाई, इतना उपयोगी है तो इके काले नहीं लगाल जाए। तो अपन खेत में अपन घर कर आसे पासे ई सब औषधीय पौधा मन के लगाओ और इकर जैसन उपयोग बताल जाए है उसन उपयोग करूँ तो डॉक्टर जगन जाए कर जरूरत नहीं पड़ी तो के।